हेलो मेरे epik developers, पिछले video में हमने देखा कि किस तरह से हम नेगेटिव कैरेक्टर सेट का यूज़ करते हैं Regular Expression में, regex में। इस video में हम सीखेंगे कि किस तरह से हम मैच कर सकते हैं character that occur one or more time, जो एक या एक से ज़्यादा बारी आ रहे उसको कैसे यूज़ करना है, ठीक है। So let's start. Sometimes you need to match a character or group of character that appears one or more times in a row, ठीक है। Sometimes हमें कुछ ऐसे कैरेक्टर्स को फाइंड करना होता है जो एक या एक से ज़्यादा बार ये किसी रो में आ जाता है। This means it occur at least once and may be repeated. इसका मतलब कि एक बार तो होता ही है कम से कम, और क्या पता शायद रिपीट भी हो जाए। You can use the plus character to check if that is the case, ठीक है। हमें प्लस कैरेक्टर का यूज करना होता है ताकि हम देख सके कि वो केस है भी या नहीं। Remember the character और pattern has to be present consecutively, ठीक है। ये ध्यान देने वाली बात है कि कैरेक्टर या पैटर्न जो होगा, जो भी हम पैटर्न के बारे में चेक कर रहे हैं वो कॉन्सिक्यूटिवली मतलब लगातार वो रिपीट होना चाहिए, ठीक है, मतलब या फिर एक के बाद एक। So that is the character has to repeat one after other. For example, example के लिए बोला है कि जैसे कि ये हमने regex डाल दिया forward slash A plus forward slash G, G बता रहा है रिपीटेबिलिटी के लिए, ठीक है, फ्लैग याद होगा तो। Would find one match in ABC, यहाँ पे क्या होगा, ये वन मैच देगा, मतलब कि यहाँ पे ये आ गया, उसने देखा कि ए प्लस प्लस मतलब कि यहाँ पे कोई भी कैरेक्टर होगा तो वहाँ पे ए प्लस के साथ ए यूज हुआ है, तो एक तरह से यहाँ पे दिखा रिटर्न क्या करेगा, मैच जब हम करेंगे ए, ठीक है, because of the plus sign. It would also find a single match in A A and return A, ठीक है। अब ये क्या बोलते हैं, ए ए में भी ये मैच फाइंड करेगा और रिटर्न क्या करेगा, ए ए कर देगा रिटर्न, ठीक है। If it were instead checking the string A B A B, अगर हम A B A B string के लिए चेक करेंगे, it would find two matches and return A A, ठीक है। यहाँ पे दो दो मैचेस रिटर्न करे, दो दो मैच करेगा और रिटर्न करेगा ए ए। क्यों? क्योंकि कॉन्सिक्यूटिवली नहीं है, मतलब लगातार नहीं है, लेकिन क्या बोलते हैं इसके बीच में एक कैरेक्टर है। Because the A characters are not in a row, A जो कैरेक्टर है वो रो में नहीं है। There is a B between, यहाँ पे देख सकते हो there is a B between them. Finally since there is no A string in the B C D, और बी सी डी स्ट्रिंग को अगर पास करेंगे इसमें तो कोई ए ही नहीं है, तो यहाँ पे बात ही खत्म होगी। So it will wouldn't find a match. अब इसको एक्सरसाइज में चेक करते हैं और देखते हैं कि एक्चुअली होता क्या, ठीक है। सो uh, मैं यहाँ पे कर देता हूँ, यहाँ पे हमें मिसिसिपी है और हमने देखना है कि एस कितने बार अकर करा है वन और मोर टाइम, तो हमें क्या करना है एस प्लस जी। सो मेरे हिसाब से तो इतना ही होगा। Let's check out the test. Test pass हो गया, लेकिन मैं एक और चीज़ चेक करना चाहता हूँ कि ये रिटर्न क्या करता है, ठीक है। सो कॉन्सोल डॉट लॉग हम क्या करेंगे, रिजल्ट चेक कर लेंगे। सो let's see, देखो S S S S repeat कर दिया जैसा कि यहाँ पे ए ए बी सी में किया था, ठीक है। और तो ये भी चीज़ आपने देख लिया कि कैसे यूज़ करते हैं इसको। अब मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। अगर आपको कोई भी डाउट हो कमेंट्स करके पूछ सकते हो। मैं बोलूँगा कि एक बार ना आप इसको खुद से भी एक बार पढ़ के देखना, शायद क्लियर हो जाए अच्छी तरह से। और तो नेक्स्ट video इधर शो हो जाएगी, आप उस पर चेक कर सकते हो। Playlist के लिए इधर आप क्लिक कर सकते हो। मैं और बाय, video को लाइक कर देना बस, ठीक है, बस इतना ही चीज़ है।